अगर बात करें रोगों और कीडों की तो जैसे हम दवायों का इस्तेमाल करते हूं तो किस हद तक जो भीमारी है चाहे हो रोग से लगे चाहे हो कीडे से लगे कितना हम से कंट्रोल कर सकते हैं आप सामानतर सा देखें, किसी भी रोग या किसी भी कीट को जीरो नहीं कर सकतें, आप 100% कंट्रो नहीं कर सकतें. लेकिन निश्चित रोक सागर सही से ध्यान दे, आप biological कंट्रोल के सारे प्रयोक करें, बायो एजेंट्स का प्रयोक करें, जरुवत पढ़ने पर हैs means, सेफर पेष्टिसाइट सही मात्रा में प्रयोग करें तो आप आप 90 परस्ट तक भी कंट्रोल 95 परस्ट तक कंट्रोल कर सकते हैं कीडों को या बीमारियों को नहीं आएंगे बिल्कुल नहीं आएंगे और मैं जहां तक समझता हूं कि अगर किसान भाई अगर पूरा ध्यान द बिना दवा डाले ही वह गन्य का आसानी से खेती कर सकते हैं तो सब्सक्राइब जैसे आपने बताया कि जो कीट और जो रोग लगते हैं हमारे गन्य पर उसको किस तरह से नुकसान पहुंचता है लेकिन कौन-कौन से तरीका आपने बताया प्रबंध है कि बायो एजेंट के अभर कर देखें तो यह जैसे ट्रैको घ्रमा की में बात कर रहा था ट्राइको घ्र मगार तो यह इस त identifies के कार्द छोते हैं अब इनमे टुकडे बना करके इसंके टुकडे चोटे-चोटे बनाकर एक में जैसे आप देखें 20 टुकडे बन जाएंगे तो इसको खेत में आप लगा सकते हैं, कितनी दूरी पर लगाना सही रहता है, 10 मीटर की दूरी पर आप लगाते चले जाएए, तो इन में से कीडे निकल करके, और जो जो मैंने बोरर्स दिखाए, उनके बोरर्स के जो अंडे हैं, उनको ये कीडे सर्च करते हैं, और सर्च कर कढ़ने जिससे अगर वो जो जो ऐसा मैंने दिखाए इलि केवस्था बन गई।ो इलि की अवस्था के लिए स्टेयोब रॉकॉन नाइस्वील है। ये के लिए कीड़ों को खेतो में प्लेते हैं énormément फेजिस दिरी कीड़ों इसमें क्या है कि बार बार डालने के जरुथी एक बार आपने डाल दिया सु बार बार नेरंतर चलता रहता है। इसी तरह से राक्वरनोटस है ये भी एक कीड़ा है जो की इन बोरर्स पर काम आता है। इसी तरह ये आइसोटीमा जवैंसिस है, ये भी एक कीट है, जो कि इन बोरर्स को कंट्रोल करता है, कोटेसिया है, ये लगबक सारे बोरर्स को कंट्रोल करता है, ये वाला कीडा, ये उसके कोकून है, इसको खेत में 500 कोकून अगर डाल दें, एक हेक्टेर के लिए काफी रहत हैं, तो कंट्रोल करता है, तो जैसे मैंने अभी आपसे बोला एक पाइरिला के बारे में, जो सकिंग पेस्ट है, वो भी कभी कभी प्रकोप इसका होता है, तो ये इसके लिए इपिरिकेनिया के ये कोकून से है, इपिरिकेनिया जो उसको प्रेडिटर है, जो उसको पर खा रहता है तो इपपरिकेनिया के यह को कुम को हेत में डाल सकते हैं चार से पांच हजार अगर केमें डाला दें तो यह चॉछ एसे बाइजंड्स में एक्टीड से आणा है तो हम्हें बस यह समझने की जरूरत है कि हम पेस्टिसाइट का क्रयो sighsonder समझदारी से करें या ना करें, तो गन्ना एक ऐसा फसाल है, जो semi-perennial type crop है, always खेत में available रता गन्ना, तो चुकि पेस्ट है, तो उसके parasite और प्रेडेटर भी bioagents भी खेत में बने रहते हैं, तो हमें pesticide का अगर सही से प्रयोग करते हैं, या नहीं करते हैं, तो इनकी संख्या का ही बढ़ जाती है, और अपने आप निरंतर कंट्रोल करते रहते हैं, किसी प्रकार की दावा डालने की जरुखी नहीं पड़ती है, आपने जितने भी ये बोरर्स बताएं हमें, टॉप बोरर बगार ये सब पिंक बोरर, तो इनमें से सबसे खतरनाफ जो नुकसान सबसे आ प्रकाप होता है, तो इस सुरू में ही इतना डामेश हो जाता है कि गन्ना बढ़ने ही नहीं पाता है, इसलिए इसका प्रकाप जाता है, तो सही समय पर अगर सही दवा का, सही तरीके का इस्तेमाल किया जाए, तो इसको हम रोग सकते हैं, बिल्कुत से,